Dear friends, welcome to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है। आज हम दोस्तों rajasthan ke durgon के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। आज हम स्वर्णगिरी दुर्ग जो कि जालोर के अंदर है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड्स, ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी आप सबके लिए। रात को 9 बजे डेली जो है लाइव क्लास चलती है, प्लीज जरूर अटेंड करें। मैं आपको सारा चीजें याद करवा के ही भेजूंगा इस वीडियो के दौरान। चलो चलते हैं स्वर्णगिरी दुर्ग जो कि जालोर में है। देखो, पहले सबसे पहले याद करो जालोर का प्राचीन नाम क्या है। जालोर को हम जाबालीपुर के नाम से जानते हैं। यह जालोर का प्राचीन नाम है। जालोर को हम जाबालीपुर के नाम से जानते हैं। इसका निर्माण परमार शासकों ने स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया था, इसलिए इसका नाम स्वर्णगिरी दुर्ग पड़ा। ठीक है, किसने कराया? परमार शासकों ने कराया। कहाँ कराया? स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया। किस पे? स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया। किसने करवाया? परमार शासकों ने करवाया, इसलिए इसका नाम जो है स्वर्णगिरी दुर्ग पड़ा। और जालोर का प्राचीन नाम क्या है? जाबालीपुर है। जालोर का प्राचीन नाम की अगर बात की जाए तो दोस्तों जाबालीपुर है। दुर्ग का निर्माण प्रतिहार राजा नागभट प्रथम ने कराया डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। देखो हम क्या कह रहे हैं, परमार शासकों ने स्वर्णगिरी, परमार शासकों ने स्वर्णगिरी पहाड़ी पर जो है इस दुर्ग का निर्माण कराया। और जो ये स्वर्णगिरी दुर्ग जालोर का है, इसका निर्माण प्रतिहार राजा नागभट प्रथम ने कराया। किसने कहा? डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। ये चीजें याद रखना बहुत जरूरी है दोस्तों। दुर्ग का निर्माण प्रतिहार राजा नागभट प्रथम ने कराया डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। हसन निजामी के अनुसार इस दुर्ग का दरवाजा कोई भी दुश्मन आज तक खोल नहीं पाया। तो दोस्तों ये आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चंस कि ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसका दरवाजा आज तक खोला नहीं जा सका। देख रहे हो आप, ऐसा दरवाजा बनाया गया जो कि आज तक किसी दुश्मन द्वारा खोला नहीं गया। किसके अनुसार? हसन निजामी के अनुसार। तो कौन सा दुर्ग का, दुर्ग का दरवाजा? स्वर्णगिरी दुर्ग का दरवाजा। और स्वर्णगिरी दुर्ग कहां पे? जालोर में है। जालंधर नाथ की तपोभूमि थी, इसलिए इसे जालंधर दुर्ग भी कहा गया। जालोर जो है जालंधर नाथ की तपोभूमि होने की वजह से इस दुर्ग को जालंधर दुर्ग भी कहा गया। 1311 में अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर दुर्ग जीतकर इसका नाम जलालाबाद कर दिया।
देखो, मैंने आपको जो जो पॉइंट्स अभी बताए हैं जालोर दुर्ग के बारे में, that are very very important. आपको एक एक पॉइंट को याद रखने की बहुत जरूरी है। मेरा ये पूरा का पूरा लेक्चर जो है आप देखोगे पूरा एग्जाम ओरिएंटेड बनाया गया है, इसी में से क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं और उन्हीं चीजों को मैंने इसमें इन्वॉल्व किया है। क्या है पहली बात, जालोर का प्राचीन नाम जाबालीपुर है। जालोर का प्राचीन नाम जाबालीपुर, इसका निर्माण परमार शासकों ने स्वर्णगिरी पहाड़ों पहाड़ी पर करवाया था। जालोर का प्राचीन नाम है जाबालीपुर, इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण परमार शासकों ने स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया। दुर्ग का निर्माण प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम ने कराया, डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। इतिहासकार जो हुए डॉक्टर दशरथ शर्मा, उनके अनुसार क्या बात हुई, उन्होंने कहा कि इस दुर्ग का निर्माण नागभट्ट रा-, प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम द्वारा कराया गया। हसन निजामी के अनुसार इस दुर्ग का दरवाजा कोई भी दुश्मन आज तक तोड़ नहीं पाया, खोल नहीं पाया। कौन सा? स्वर्णगिरी दुर्ग का दरवाजा। हसन निजामी ने क्या कहा? हसन निजामी भी एक इतिहासकार हैं, उन्होंने कहा स्वर्णगिरी दुर्ग जो है इसका दरवाजा आज तक कोई भी, आज तक कोई भी दुश्मन जो है खोल नहीं पाया। फिर बात करते हैं जो ये जालोर है वो जालंधर नाथ की तपोभूमि थी, जालंधर नाथ की तपोस्थली थी, इसलिए इस दुर्ग को जालंधर दुर्ग भी कहा गया। 1311 में अलाउद्दीन खिलजी, 1311 में अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर अधिकार कर लिया। तो उसके बाद क्या हुआ, जालोर दुर्ग को जीत लिया और जीतने के बाद इसका नाम क्या कर दिया, जलालाबाद कर दिया। ये चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। चित्तौड़गढ़ का नाम भी क्या कर दिया था, खैराबाद कर दिया था। खिजराबाद अपने बेटे खैर, खै, को खिजराबाद किया और वैसे ही इसका, इसका नाम क्या किया, जलालाबाद। जालोर दुर्ग का नाम बदलकर जलालाबाद किया। तो ये दोस्तों याद रखने योग्य बातें हैं, ठीक है। जालोर दुर्ग का नाम जलालाबाद किया गया। पद्मनाभ द्वारा रचित कान्हड़ देव प्रबंध, कान्हड़ देव प्रबंध में पुस्तक में क्या है, जालोर के साके का वर्णन किया गया है। कान्हड़ देव प्रबंध की जो पुस्तक थी वो पद्मनाभ द्वारा रचित है। इस पुस्तक में जालोर के साके का वर्णन किया गया है।
बीका नामक दैया की गद्दारी से इस किले का पतन हुआ था। बीका नामक दैया जो था उसकी वजह से ही इस, उसकी गद्दारी की वजह से इस किले का पतन हुआ। तो जालोर दुर्ग के बारे में इतनी सी ही चीजें हैं जो आपको याद रखनी है और वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। क्या-क्या है, क्या-क्या हमने अभी पढ़ा, मैं आपको एक बार रिव्यू करा देता हूं। देखो, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं सुवर्णगिरी दुर्ग जो कि जालोर में है। कौन सा? सुवर्णगिरी दुर्ग जालोर में है और इस जालोर को हम जाबालीपुर के नाम से भी जानते हैं, या जालोर का प्राचीन नाम है जाबालीपुर। ठीक है, क्लियर। यहाँ पे जो दुर्ग बना हुआ है इसका निर्माण परमार शासकों ने स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया। पहाड़ी पर बना हुआ दुर्ग है यह, स्वर्णगिरी पहाड़ी पर बनाया गया। ठीक है, दुर्ग का निर्माण प्रतिहार राजा, दुर्ग का निर्माण किसने कराया? प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम ने कराया। प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम ने कराया और किसके अनुसार? डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार दुर्ग का निर्माण प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम ने कराया। हसन निजामी ने कहा इस दुर्ग का दरवाजा आज तक कोई भी खोल नहीं सका। क्या कहा हसन निजामी ने कि इस दुर्ग का जो दरवाजा है वो आज तक कोई भी नहीं खोल सका है। कौन सा दुर्ग? स्वर्णगिरी दुर्ग का। 1311 के अंदर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, इस दुर्ग पे अपना अधिकार किया और इस दुर्ग का नाम जलालाबाद कर दिया। क्या किया? जलालाबाद कर दिया। पदनाम द्वारा जो रचित पुस्तक है कान्हड़ देव प्रबंध, कान्हड़ देव प्रबंध में हमें इस दुर्ग के बारे में पूरी संपूर्ण जानकारी मिलती है और जालोर के साके का भी वर्णन इसमें कान्हड़ देव प्रबंध में दिया गया था। जालोर के प्रतापी शासक थे कान्हड़ देव और उन्हीं के नाम पर पुस्तक लिखी गई कान्हड़ देव प्रबंध, और इस पुस्तक में जालोर के साके का पूरा वर्णन मिलेगा। यह पुस्तक लिखी किसने है? पद्मनाभ द्वारा रचित यह पुस्तक है। ठीक है, पूरा मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। बीका नामक दैया, एक, एक इनका सेनापति था बीका दैया, इसकी वजह से ही जालोर दुर्ग का पतन हुआ था। इसने ही अलाउद्दीन खिलजी को जालोर दुर्ग के गुप्त रास्ते बता दिए थे। तो एक ना एक ऐसा होता है जिसको सारी चीजें पता होती है। ये सेनापति था, ये बिक गया, इसलिए इसका नाम ही बीका है। ये बिक गया अलाउद्दीन खिलजी के हाथों। अलाउद्दीन खिलजी ने इसको लालच दिया कि मैं तेरे को राजा बना दूंगा, लेकिन इसको ना तो राजा बनाया गया और ना ही कुछ। बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने इसको भी मार दिया। ये इनके जीतने का तरीका था। ठीक है, आगे चले।
बाला किला। अब हम बाला किला की बात करेंगे। बाला किला कहाँ है? बाला किला अलवर में है। यह दुर्ग गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है। निर्माण अल, अलगू राम ने करवाया था। बाला किला कहाँ है? अलवर में है। यह गिरी दुर्ग की श्रेणी में यानी कि पहाड़ पर बना हुआ, पर्वतों पर बना हुआ दुर्ग गिरी दुर्ग कहलाता है। इसका निर्माण अलगू राम ने कराया था। बाबर ने एक रात के लिए यहाँ पे शरण ली थी और यह बावन दुर्गों का लाडला दुर्ग भी कहलाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम बाला किला की बात कर रहे हैं। बाला किला जो है अलवर में है। यह दुर्ग गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है। इसका निर्माण अलगू राम ने कराया था। बाबर ने एक रात के लिए यहाँ पे शरण ली थी और यह बावन दुर्गों का लाडला दुर्ग कहलाता है। कौन सा? बाला किला अलवर का। बताओ कोई कंफ्यूजन आपको? क्लियर है? अब हम जो है दुर्ग कंप्लीट हुए हैं। अब हम जो है इस क्लास से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट बातें थी इन सब का हम एनालिसिस करेंगे, जिससे क्या होगा कि आपका जो है इंपॉर्टेंट चीजों को मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट थे उन सबको मैंने यहाँ पे लिखा है, जिससे एक बार आपका क्विक रिव्यू भी हो जाएगा और आपका, आपके लिए एक बार ये चीजें याद करना भी बहुत जरूरी है। ठीक है, तो एक बार हम इनको देख लेते हैं दोबारा से, फिर आगे चलेंगे। हमने आज बात की स्वर्णगिरी दुर्ग जो कि जालोर में है। मैंने आपको सबसे पहले बताया जालोर का प्राचीन नाम जाबालीपुर है और जालोर के दुर्ग का जो निर्माण है वो परमार शासकों द्वारा स्वर्णगिरी पहाड़ी पर करवाया गया था। उसके बाद मैंने आपको बताया दुर्ग का निर्माण ना, प्रतिहार राजा नागभट प्रथम ने कराया डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार। हसन निजामी ने कहा इस दुर्ग का दरवाजा आज तक कोई नहीं खोल पाया। जालंधर नाथ की तपोस्थली होने के कारण इसे जालंधर दुर्ग भी कहते हैं। इस अलाउद्दीन खिलजी ने 1311 में क्या हुआ, अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पे अधिकार कर लिया और इसका नाम बदलकर जलालाबाद रख दिया। पदनाम द्वारा रचित कान्हड़देव प्रबंध जो पुस्तक है उसमें जालोर के साके का पूरा वर्णन किया गया है। बाला किला कहाँ है? बाला किला अलवर में है। यह दुर्ग गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है। इसका निर्माण अलगू राम ने कराया और यह बावन दुर्गों का लाडला दुर्ग कहलाता है बाला दुर्ग, बाला किला। ठीक है, अब फैक्ट की बात करें हम, चाणक्य व अर्थशास्त्र के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग कौन सा है? गिरी दुर्ग। ये मैंने आपको पढ़ाया था।
मैंने आपको दुर्गों की श्रेणियां बताई थी, उसके अंदर मैंने आपको ये बताया था कि चाणक्य या अर्थशास्त्र के अनुसार सबसे श्रेष्ठ दुर्ग होता है गिरी दुर्ग। गिरी दुर्ग कौन सा होता है? जो ऐसा दुर्ग जो पहाड़ों पर बना हुआ हो, ठीक है, उसे गिरी दुर्ग की श्रेणी में रखा गया है। ऐसा कौन सा दुर्ग है दोस्तों, मुझे बताओ उसका आंसर, कि जिसको देखने पर सिर की पगड़ी तक गिर जाती है। मुझे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर चाहिए। ऐसा कौन सा दुर्ग है और ये कथन किसने कहा है जिसको देखने पर हमारे सिर की पगड़ी तक गिर जाती है। ये मैंने आपको पढ़ाया है एकदम स्पष्ट तरीके से, पूरा डिटेल में मैंने आपको समझाया है। तो मुझे उस इतिहासकार का नाम चाहिए और दुर्ग का नाम चाहिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। अब आगे चलो, चाणक्य व अर्थशास्त्र के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग कौन सा है? गिरी दुर्ग है। और शुक्र नीति के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग कौन सा है? सैन्य दुर्ग है। सैन्य दुर्ग कैसा दुर्ग होता है? सैन्य दुर्ग ऐसा दुर्ग होता है जहां पे चतुर और चतुर और चालाक सैनिक रहते हैं, जिसमें सूरवीर रहते हैं। ऐसा जो दुर्ग होता है उसको शुक्र नीति के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग माना गया है। बताओ अब कोई कंफ्यूजन आपको? हमने बात की कि चाणक्य के अनुसार या अर्थशास्त्र के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग कौन सा है, तो आप बोलोगे गिरी दुर्ग जो है वो श्रेष्ठ दुर्ग है। लेकिन अगर यहाँ पे बात की जाए शुक्र नीति की, तो शुक्र नीति के अनुसार श्रेष्ठ दुर्ग कौन सा रहेगा? तो वो हो जाएगा सैन्य दुर्ग। सैन्य दुर्ग को शुक्र नीति के अनुसार सर्वश्रेष्ठ दुर्ग माना गया। बताओ दोनों की चीजें एकदम क्लियर है, पैरेलली चल रही है। हम श्रेष्ठ दुर्गों, हमने दुर्गों की श्रेणियां पढ़ी है पहले, उसके बाद हमने श्रेष्ठ दुर्ग पढ़ा। रणथंभौर का जो दुर्ग है वो अरावली पर्वत, अरावली और विंध्याचल पर्वतमाला के संगम में स्थित है, इसलिए वह गिरी दुर्ग और वनों से घिरा हुआ होने के कारण उसे वर्ण दुर्ग भी कहा गया है। रणथंभौर का जो दुर्ग है वो गिरी दुर्ग, वन दुर्ग और एरन दुर्ग की श्रेणी में आता है। एरन दुर्ग वो दुर्ग होता है जिसके मार्ग में खाई, कांटेदार और पथरीले रास्ते होते हैं, जिसके पास पहुंचना दुर्गम होता है। तो रणथंभौर का दुर्ग ऐसा दुर्ग है जो वन दुर्ग, गिरी दुर्ग और एरन दुर्ग की श्रेणी में आता है। दोस्तों बताओ क्लियर? आगे चलो। कथन, जलालू जलालुद्दीन खिलजी ने क्या कहा है रणथंभौर दुर्ग के बारे में? ऐसे दस किलो को मैं मुसलमान के एक भी बाल के बराबर नहीं समझता।
किसने कहा? जलालुद्दीन खिलजी ने कहा। किसके लिए कहा? रणथंभौर दुर्ग के लिए कहा। क्यों कहा? क्योंकि रणथंभौर दुर्ग पर जलालुद्दीन खिलजी दो बार आक्रमण कर चुका था, लेकिन उसे सफलता जब प्राप्त नहीं हुई तब उसने कहा कि ऐसे दस किले, ना कि एक, ऐसे रणथंभौर जैसे दस किलो को मैं मुसलमान के एक भी बाल के बराबर नहीं समझता, यानी कि उसकी वैल्यू जो है वो मुसलमान के एक भी बाल के बराबर नहीं है। ये कथन किसका है? जलालुद्दीन खिलजी का है। अबुल फजल ने क्या कहा? ये बख्तरबंद किला है, बाकी सब दुर्ग तो नंगे हैं, लेकिन यह दुर्ग जो है वो बख्तरबंद है, ढका हुआ है, कवर्ड अप है। ठीक है, अबुल फजल ने कहा। रणथंभौर में त्रिनेत्र गणेश मंदिर है। रणथंभौर में साका हुआ था तेरह सौ एक में। ठीक है, ये चीजें याद रखना। रणथंभौर में त्रिनेत्र गणेश मंदिर है और साका हुआ था तेरह सौ एक के अंदर। अमीर खुसरो ने क्या कहा? अमीर खुसरो ने कहा था कुफ्र का गढ़। अमीर खुसरो ने कहा था कि कुफ्र का जो गढ़ है वो इस्लाम का जो घर हो गया, क्योंकि रणथंभौर में जितने भी मंदिर और मस्जिद से थे उन सबको तुड़वा दिया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। इसलिए ही क्या कहा गया, अमीर खुसरो ने कहा कुफ्र का गढ़ आज इस्लाम का घर हो गया। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात कर रहे हैं हम। हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट में सबसे पहला देखा कि चाणक्य और अर्थशास्त्र के अनुसार हमने सबसे पहली पॉइंट को देखा कि जो सबसे श्रेष्ठ दुर्ग है वो गिरी दुर्ग है। और दूसरी अगर हम बात करें शुक्र नीति की, तो शुक्र नीति के अनुसार जो सर्वश्रेष्ठ दुर्ग माना गया है वो सैन्य दुर्ग को माना गया। पहली चीज क्लियर हो गई। रणथंभौर जो दुर्ग है वो वन दुर्ग, गिरी दुर्ग और एरन दुर्ग की श्रेणी में आता है। क्लियर। इसके लिए क्या कथन है जलालुद्दीन खिलजी का? जलालुद्दीन खिलजी का कथन है कि ऐसे दस किले मेरे मुसलमान के एक भी बाल के बराबर नहीं है। ये कथन किसका था? जलालुद्दीन खिलजी का। ये कथन उन्होंने तब कहा जब दो बार उन्होंने आक्रमण किया और आक्रमण करने के बाद रणथंभौर में जीत हासिल नहीं कर पाए, तब उनका ये स्टेटमेंट था। उसके बाद अबुल फजल ने क्या कहा कि यह जो किला है वो बख्तरबंद किला है, यानी कि यह ढका हुआ है और बाकी सब किले तो नंगे हैं, लेकिन यह किला बख्तरबंद है, दूर से दुश्मनों को यह दिखाई भी नहीं देता था। रणथंभौर में त्रिनेत्र गणेश मंदिर है, त्रिनेत्र गणेश मंदिर है और रणथंभौर का जो साका हुआ था वो प्रथम साका था तेरह सौ एक के अंदर। अमीर खुसरो ने क्या कहा, कुफ्र का गढ़ आज क्या हो गया, इस्लाम का घर बन गया है।
अब हम चित्तौड़गढ़ के किले के बारे में बात करें। चित्तौड़गढ़ का किला क्या था? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा किला है। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो चित्तौड़गढ़ का किला सबसे बड़ा किला है। यहाँ पे विजय स्तंभ है और विजय स्तंभ का निर्माण किसके द्वारा? कुंभा के द्वारा कराया गया था। सारंगपुर के युद्ध के उपलक्ष्य में कुंभा ने क्या किया, यहाँ पे विजय स्तंभ का निर्माण करा दिया, इसलिए इसको विक्ट्री टावर के नाम से भी जाना जाता है। इसका शिल्पीकार है जेता, नापा, पूंजा और पोमा जो है ये इसके शिल्पीकार है। और कथन कर्नल जेम्स टॉड ने क्या कहा, दिल्ली का कुतुब मीनार भले ही ऊंचा हो लेकिन विजय स्तंभ की जो कारीगरी है वो एकदम बढ़कर है, सबसे बढ़कर है, सबसे अच्छी है। ठीक है, किसने कहा? ये कथन है कर्नल जेम्स टोड के। तो हम बात कर रहे हैं चित्तौड़गढ़ का किला। चित्तौड़गढ़ का किला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा किला। अगर आपसे पूछा जाए राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा किला है, तो आप बोलोगे चित्तौड़गढ़ का जो किला है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा किला है। विजय स्तंभ का निर्माण कुंभा ने कराया था सारंगपुर के युद्ध के उपलक्ष्य में। कुंभा ने क्या कराया, यहाँ पे विजय स्तंभ का निर्माण कराया जब वह सारंगपुर का युद्ध जीत गए थे, इसलिए ही विजय स्तंभ को विक्ट्री टावर कहा जाता है। विष्णु भगवान को समर्पित है, विष्णु ध्वजगढ़ के नाम से भी जाना जाता है और यहाँ पे इसको हिंदू मूर्तियों कला का अजायब घर भी कहा जाता है विजय स्तंभ को। विजय स्तंभ के शिल्पीकार कौन है? जेता, नापा, पूंजा, पोमा। जेता, नापा, पूंजा, पोमा जो है ये इनके शिल्पीकार हैं। कथन कर्नल जेम्स टोड ने कहा, दिल्ली का कुतुब मीनार की जो हाइट है वो भले ही ज्यादा हो, लेकिन विजय स्तंभ की कारीगरी है वो सबसे अलग है, सबसे बढ़कर है। फर्ग्यूसन ने रोम के टार्जन से इसकी तुलना की है। राजस्थान का प्रतीक चिन्ह है। जैन कृति स्तंभ की प्रशस्ति जो है वो अत्रि ने लिखना चालू किया और महेश भट्ट ने पूर्ण किया। अलाउद्दीन खिलजी से जीतकर दुर्ग का नाम क्या हो गया? खिजराबाद रख दिया गया। यहाँ पे तीन साके हुए, 1301 के अंदर, 1534 के अंदर और पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के अंदर। ठीक है, 1301, 1534 और पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के अंदर। तो दोस्तों हमने अभी बात की है चित्तौड़गढ़ का किला। चित्तौड़गढ़ का जो किला है वो क्या है? चित्तौड़गढ़ का किला आप बोलोगे कि क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से यह सबसे बड़ा किला है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा किला कौन सा? चित्तौड़गढ़ का किला। विजय स्तंभ है यहाँ पे एक। विजय स्तंभ का निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा कराया गया। महाराणा कुंभा के द्वारा क्यों कराया गया? सारंगपुर का जो युद्ध है वो जीत कर आए थे, उस जीत के उपलक्ष्य पर विजय स्तंभ या विक्ट्री टावर का निर्माण कराया गया। इसे भारतीय हिंदू कोष मूर्तिकला का अजायब घर भी कहा गया है दोस्तों, ठीक है। और इसका शिल्पीकार कौन था? जेता, नापा, पूंजा और पोमा जो है इसके शिल्पीकार थे। कथन कर्नल जेम्स टॉड ने क्या कहा? दिल्ली का कुतुब मीनार भले ही ऊंचा हो, लेकिन विजय स्तंभ की जो कारीगरी है वो सबसे अलग है, सबसे बढ़कर है। फर्ग्यूसन ने जो है रोम के टार्जन से इसकी तुलना कर दी और राजस्थान का प्रतीक चिन्ह माना गया है, इसको राजस्थान का प्रतीक चिन्ह माना गया है। जैन कृति स्तंभ की प्रशस्ति अत्रि ने लिखी, वह महेश भट्ट ने इसको पूर्ण किया है। अलाउद्दीन खिलजी के, खिलजी ने जीत कर इस दुर्ग का नाम जलालाबाद, खिजराबाद रख दिया था, ठीक है। हम चित्तौड़गढ़ की बात कर रहे हैं। जालोर का नाम जलालाबाद रखा था और ये चित्तौड़गढ़ को का नाम क्या रखा? खिजराबाद रख दिया। साका हुआ 1303 के अंदर, 1534 के अंदर और पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के अंदर हुआ, ठीक है। ये तीन साके हुए थे। बताओ कोई कंफ्यूजन? सब क्लियर हो रहा है? ठीक है, मैं आपको एकदम क्लियर करा दूंगा, आपको कोई भी कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन नहीं रहने वाला दोस्तों। पहले मैंने नोट्स बनाए हैं जिससे आपको इजी वे में ये सब चीजें समझ में आ जाए, उसके बाद मैं नोट्स को और फिल्टर करके आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। कुंभलगढ़ का दुर्ग, कुंभलगढ़ का जो दुर्ग है वो राजसमंद में स्थित है। इसका शिल्पीकार है मंडन। कथन अबुल फजल ने इस दुर्ग की इतनी बुलंदी पर है कि इसे देखने वाले की पगड़ी सिर से गिर जाती है। देखो मैंने आपको कहा था कि आप मुझे कमेंट में बताओगे ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसको देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है, तो आप बोलोगे कुंभलगढ़ का दुर्ग। कुंभलगढ़ का दुर्ग के शिल्पीकार कौन? मंडन है। अबुल फजल का ये कथन है कि यह दुर्ग इतनी ऊंचाई या इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि मैं देखने पर मेरे सिर की पगड़ी तक गिर जाती है। कर्नल जेम्स टोड ने इसो, इसे एटुस्कन कहा है। कटारगढ़, कटारगढ़ क्या है? मेवाड़ की आंख है। कटारगढ़ क्या है? मेवाड़ की आंख। यहाँ पर ये कटारगढ़ ही जो है कुंभा का निवास स्थल था और कुंभा की हत्या उनके पिता, उनके पुत्र उदा ने इसी दुर्ग में किया था। कुंभा को अंतिम समय में उन्माद नामक रोग हो गया था और कुंभा की हत्या करने वाले कोई और नहीं, उन्हीं के पुत्र उदा जो थे उन्होंने इनकी हत्या कर दी और उदा मेवाड़ का पितृहंता कहलाता है।
ठीक है, कुंभा की हत्या किसने की? उन्हीं के पुत्र उदा ने की थी। तो कटारगढ़ जो है वो मेवाड़ की आंख है। जो ये कुंभा थे कटारगढ़ में निवास करते थे और कटारगढ़ से ही अपने साम्राज्य का जो है ध्यान रखते थे। ठीक है, कुंभा की हत्या उनके पुत्र उदा से, उदा ने इसी दुर्ग में कर दिया था। बताओ कोई कंफ्यूजन? फिर आगे चलेंगे हम। हम बात कर रहे हैं कुंभलगढ़ का दुर्ग। कुंभलगढ़ का जो दुर्ग है उसका शिल्पीकार कौन है? उसका शिल्पीकार है मंडन। और क्या हुआ, कथन लिखा था अबुल फजल ने कि यह दुर्ग इतनी इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि देखने वाले के सिर की पगड़ी तक गिर जाती है। और कर्नल जेम्स टोड ने इसे एटूस्कन कहा है। फिर आता है इसके अंदर ही कटारगढ़ के अंदर, कुंभलगढ़ के अंदर ही आता है कटारगढ़। कटारगढ़ में क्या होता है? कटारगढ़ जो है मेवाड़ की आंख है, कुंभा का विकास स्थल है, कुंभा का जो क्या है यह निवास स्थल है और कुंभा की हत्या उनके पुत्र उदा ने इसी दुर्ग में किया था। ठीक है, तो क्या हुआ, कटारगढ़ जो है मेवाड़ की आंख है, कुंभा का निवास स्थल और कुंभा की जो कुंभा की हत्या उन्हीं के पुत्र उदा ने जो है वो यहीं पर कर दिया था। ठीक है, गागरोन का किला, गागरोन का किला जो है इसमें प्रथम शाखा 1423 में हुआ। पूर्ण निर्माण के रखा, अपूर्ण बिना नींव के, बिना नींव के रखा गया। गागरोन का जो किला है ये भारत का एकमात्र ऐसा किला है जिसकी नींव नहीं है, पत्थरों पर टिका हुआ है। गागरोन का किला ये प्रथम शाखा तेरह सौ, चौदह सौ तेईस में हुआ था यहाँ पे, और ना और मीठा बिना नाव के रख, बिना नींव के ही यहाँ पे ये, ये जो किला है वो बना हुआ है। मीठे शाह की दरगाह है, संत पीपा की छतरी है। मीठे शाह की यहाँ पे दरगाह बनाई गई है और संत पीपा की छतरी, संत पीपा जी का गुफा, टोडा ग्राम टोंक और मंदिर समदड़ी बाड़मेर के अंदर है। सिक्का ढलाने की टकसाल भी है यहाँ पे। ठीक है, जो एक गागरोन का दुर्ग है इसका प्रथम शाखा तेरह सौ, चौदह सौ तेईस में स्टार्ट हुआ था। पहली इसकी जो नींव रखी थी, नींव बिना नींव के ही रखी गई थी। ठीक है, उसके बाद मीठे शाह की दरगाह, मीठे शाह की दरगाह जो है इसका भी निर्माण कराया गया। संत पीपा जी की छतरी बनाई गई। सिक्के डालने की जरूरत, सिक्के डालने की जो है यह एक टकसाल है। सिक्के डालने की क्या है, यह एक टकसाल है दोस्तों। कहाँ पे? गागरोन झालावाड़ के अंदर। क्लियर हो गया। प्रथम शाखा ध्यान रखना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, 1423 में हुआ था। पहला पहला शाखा 1423 में बिना नींव के यहाँ रखा गया। मीठे शाह की दरगाह, संत पीपा की छतरी और काले सिक्के ढालने की टकसाल यहाँ पे आपको मिल जाएगी। अब हम बात करेंगे सोनार का किला।
सोनार का किले के बारे में कथन है अबुल फजल जी का, ऐसा किला जहां पहुंचने के लिए आपको पत्थर की टांगों की आवश्यकता होगी। सोनार किला कहाँ पे है? जैसलमेर में है। यह धानवन श्रेणी का किला है। ये चट्टानों पर ना बनकर सीधा पत्थर, सीधा जो है जमीन पर बना हुआ है, जैसे जैसलमेर का, का सोनार किला सो या सोनारगढ़ के नाम से जाना जाता है, और बीकानेर का जो बीका, सोनार किला और बीकानेर का जो दुर्ग है वो भी धानवन श्रेणी का दुर्ग कहलाता है। ठीक है, सोनार का किला जैसलमेर। कथन क्या है? अबुल फजल ने ऐसा किला जहां पहुंचने के लिए पत्थर की टांगे होनी चाहिए। परकोटा कैसा है? घाघरा नुमा इसका परकोटा है और निन्यानवे बुर्जों वाला किला है। नौ बुर्जों वाला किला पूछा जाए तो आप बोलोगे चूरू, लेकिन निन्यानवे बुर्जों वाला किला अगर पूछा जाए तो आप बोलोगे सोनार का किला जैसलमेर। घाघरा नुमा परकोटा है। ढाई साकों के लिए प्रसिद्ध है। कितने? ढाई साके हुए थे यहाँ पे, ढाई साकों के लिए यह प्रसिद्ध है। 2005 में विश्व धरोहर में शामिल किया गया और 2009 में पांच रुपए का डाक टिकट जारी कर दिया गया। 2005 में क्या किया गया? 2005 में विश्व धरोहर में शामिल किया गया और 2009 में पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया गया। जिन भद्रसूरी ग्रंथ भंडार है यहाँ पे, और दीवारों व महलों में, दीवारों व महलों में गोमूत्र का लेप किया गया है। राज्य का दूसरा लिविंग फोर्ट है, राज्य का यह दूसरा लिविंग फोर्ट है दोस्तों। ठीक है, तो हमने क्या-क्या बातें देखी है। सोनार किला जो कि जैसलमेर में है, इन्हें सोनारगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। दूर से देखने पर ऐसा प्रतीत होता है जैसे जंगल, दूर से देखने पर ऐसा प्रतीत होता है जैसे कोई समुद्र के अंदर कोई जहाज जो है लंगर डाले हुए खड़ा है दोस्तों। ठीक है, घाघरा नुमा परकोटा है और निन्यानवे बुर्जों वाला यह किला है। परकोटा कितना है? निन्यानवे बुर्जों वाला किला है और घाघरा नुमा इसका परकोटा है। ठीक है, ढाई साकों के लिए यह प्रसिद्ध है। 2005 में तो क्या हुआ था, यहाँ पे विश्व धरोहर में शामिल हुए थे सब लोग, और 2009 में पांच रुपए का जो है डाक टिकट जारी किया गया था। जिन भद्र सूरी ग्रंथ भंडार जो है वो लिखा गया है। ठीक है, उसके बाद क्या है, स्त्रियों व महलों, महलों में गोमूत्र का लेप, लेप लगाया जाता है। ठीक है, गोमूत्र का लेप लगाया गया है। यह राज्य का दूसरा जनरल लिविंग फोर्ट है, यह राज्य का दूसरा लिविंग फोर्ट है। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब आगे चलो, अब हम बात करेंगे स्वर्णगिरी दुर्ग के बारे में। स्वर्णगिरी का जो दुर्ग है वो जालोर में है और जालोर का प्राचीन नाम मैंने अभी अभी पढ़ाया आपको, जाबालीपुर है। क्लियर है। और यह दुर्ग जो है स्वर्ण पहाड़ी पर बना हुआ है, इसलिए ही इस दुर्ग को क्या कहते हैं, स्वर्णगिरी दुर्ग के नाम से जाना जाता है। जालंधर नाथ की तपोभूमि होने के कारण इन्हें जाल-, जालंधर नाथ की यहाँ पे तपोभूमि हो, होने के कारण, कौन सी भूमि, तप करने के कारण इसे जालंधर गढ़, जालंधर गढ़ भी कहा जाने लगा है, ठीक है। यस, तो हम स्वर्णगिरी दुर्ग जालोर का जो है उसकी बात कर रहे हैं। यह हसन निजामी के अनुसार इस दुर्ग का दरवाजा आज तक कोई भी दुश्मन जो है खोल नहीं पाया और यह जालंधर नाथ की तपोभूमि, जालंधर नाथ की तपोभूमि होने की वजह से इसको जालंधर गढ़ भी कहा जाने लगा। 1311 के अंदर अलाउद्दीन खिलजी ने जीतकर इसका नाम क्या कर दिया, जलालाबाद, जलालाबाद कर दिया था, खिजराबाद नहीं जलालाबाद कर दिया था, ठीक है। और बीका नामक दैया की गद्दारी से इस किले का पतन हुआ था, ये चीजें ध्यान रखना। तो दोस्तों ये पूरा कंप्लीट हो गया है। कल हम और भी जो इसके दुर्ग रह गए हैं उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे, उनके ऊपर हम पूरा डिटेल में एनालिसिस करेंगे, जिससे क्या होगा कि आपको कोई भी कंफ्यूजन कहीं पे भी नहीं रहेगा। हम सारी चीज़ों को एक एक करके डिस्कस करके आपका पूरा जो है exam clear करने में आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो एक बार और रिवीजन करा देता हूँ। स्वर्णगिरी दुर्ग जो कि जालोर में है, जालोर का प्राचीन नाम जाबालीपुर है। हसन निजामी के अनुसार इस दुर्ग का दरवाजा आज तक कोई भी दुश्मन नहीं खोल सका। जालंधर नाथ की तपोभूमि होने की वजह से इसको जालंधर, जालंधर गढ़ कहा गया और 1311 में अलाउद्दीन खिलजी ने यह जीतकर इसका नाम खिजराबाद सॉरी जलालाबाद कर दिया था, ठीक है। और बीका नामक दैया की गद्दारी की वजह से इस दुर्ग, दुर्ग का पतन हुआ। तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं दोस्तों। आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज सेशन को शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that मेरा भी मोटिवेशन लेवल बढ़ता रहे और मैं आपको अच्छी से अच्छी क्लास प्रोवाइड करा पाऊँ। आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.